अगर आपको भी घर पर ब्रेड बनाना मुश्किल लगता है तो आज आपकी मुश्किल को एकदम आसान करने के लिए मैं लाई हूँ ये super soft gluten free high protein और फाइबर से लोडेड बंस की रेसिपी। इसमें ना ईस्ट है, ना मैदा, ना चीनी और ना ही इसे गूंदने का कोई चक्कर। बिगनर्स भी बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं और अगर आप अपनी वेट लॉस जर्नी में हैं, तब तो ये आपके लिए एकदम बेस्ट रेसिपी है। अगर आपको कोशिश अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें और मुझे सपोर्ट करें। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर ना एक कप ले ली है लाल वाली ये मसूर की दाल। इसको ना अच्छे से हमें धोना है और इसे फिर हम भिगा कर रख देंगे करीब चार घंटे के लिए, या फिर आप इसको ओवरनाइट भी भिगा सकते हैं। तो मैंने इसको करीब चार घंटे के लिए भिगा दिया था धोकर। तो अब ये जो पानी है ना, इसको हम निकाल कर अलग कर देंगे। मैं इसको छान रही हूँ, छन्नी में इसको डाल दिया है और ये जो दाल है ना, इसको हमें ग्राइंड करना है। मसूर की दाल में ना काफ़ी प्रोटीन होता है, करीब चौबीस ग्राम के जितना प्रोटीन होता है सौ ग्राम दाल में। अब मैं ना इसको डाल रही हूँ मिक्सर जार में और फिर हम इसमें ना डालेंगे एक चौथाई कप के जितना पानी। ये मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप पानी डाल दिया है और इसे ना हम एकदम फाइन पेस्ट में पीस लेंगे। ये देखिए दाल हमारी अच्छे से एकदम पिस जानी चाहिए, बिल्कुल फाइन पेस्ट बन जाना चाहिए। तो दाल को मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे। तो, तो सबसे पहले ना इसमें डाल रही हूँ डेढ़ बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। साथ ही में आधा छोटा चम्मच इसमें नमक डाल दिया है। अब मैं ले रही हूँ ईसबगोल या फिर सीलियम हस्क। काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता भी होगा, जिनको नहीं मालूम है उनके लिए बता दूँ कि ये ना सॉल्युबल फाइबर है, बहुत ही अच्छा एक प्रीबायोटिक भी है और ना इसबगोल के ना बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। आप चाहें तो उसको कॉन्स्टिपेशन में लें या फिर डायरिया, ये दोनों में ही हेल्प करता है। कि किसी को आईबीएस की प्रॉब्लम हो तो भी ये काफ़ी हेल्प करता है। साथ ही ना फाइबर होने की वजह से ना ये वेट लॉस में भी काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि काफ़ी टाइम तक इसको लेने के बाद ना हमें भूख नहीं लगती है। इसमें मैं चार बड़े चम्मच इसबगोल डाल रही हूँ, यानी कि एक चौथाई कप के जितना। बस नाप का हम ध्यान रखेंगे कि जैसे ना एक चौथाई कप पानी डालना था ना दाल में, तो हम उतना ही डालेंगे और एक चौथाई कप ही हम इसमें ये इसबगोल डालेंगे। तो दाल जब हमने पीसी थी तो आपने देखा था ना कि काफ़ी पतली थी वो। अब हम इसको डालकर मिक्स करेंगे ना, तो जैसे ही हम इसको मिक्स करते जाएंगे ना, ये सारा मॉइस्चर जो है ना दाल का पानी एक्स्ट्रा, वो सारा एब्जॉर्व कर लेगा और दाल का टेक्सचर एकदम चेंज हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं कि ये काफ़ी थिक हो गया है। तो अब लास्टली मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और फिर अब हम इसे एक्टिवेट करेंगे। तो इसके लिए ना हमारे पास तीन चॉइसेस है, या तो आप चाहें तो इसमें एप्पल साइडर विनेगर डाल सकते हैं, या फिर आपके पास सफ़ेद वाला सिरका यानी वाइट विनेगर हो तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं। तो मैं इसमें ना एप्पल साइडर विनेगर डाल रही हूँ, तो आधा बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। ध्यान रखेंगे कि आधा बड़ा चम्मच डालना है, जो बड़ी वाली चम्मच से हमने इसबगोल नापा था ना, बस उसी चम्मच से। और इसको हम फटाफट से मिक्स कर लेंगे और उसके पहले ही ना हम अवन को प्री हीट करने के लिए रख देंगे। मतलब ध्यान रखें कि जैसे ही आप दाल को पीसे ना, आप प्री हीट करना शुरू कर दें अवन को, क्योंकि जब तक हम सारी चीज़ें मिक्स करेंगे ना तो अवन हमारा प्री हीट हो जाएगा। तो अब मैंने यहाँ पर एक बेकिंग ट्रे ले ली है, जिसको मैंने पार्चमेंट पेपर, बटर पेपर से लाइन अप कर दिया है और फिर हम ऐसे ना एक रोल जैसा, बॉल जैसा बना लेंगे और बहुत ईजीली ये बन जाता है, हल्के हाथ से बनाना है। और मैंने यहाँ पर ना सफ़ेद और काले वाले तिल ले लिए हैं, उसमें रोल करके इसको लगा दिया है। हाथों को ना हल्का सा हम चाहें तो ऑयल लगा सकते हैं ताकि ये बिल्कुल भी चिपके नहीं हाथों में, और बहुत हल्के हाथ से हम इसको इस तरह से ना रोल कर लेंगे और फिर हम इसको किसी भी तरह के सीड्स में रोल कर सकते हैं। आप चाहें तो बिना सीड्स में रोल किए भी बना सकते हैं। और बस ये ध्यान रखेंगे कि बीच बीच में जैसे ज़रूरत हो ना, हाथों में हल्का सा ऑयल लगा लें। आप चाहें तो आप पम्पकिन और सनफ्लावर सीड्स में भी इसको रोल कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं, क्योंकि हमने ना इसमें जो फाइबर डाला था ना सीलियम हस्क का, तो उसने सारा पानी अच्छे से एब्जॉर्व कर लिया है ना, तो ये बहुत ही आराम से ये बॉल्स बन रहे हैं। मैंने इसके छः बंस बनाए हैं। अगर आपको बर्गर बंस नहीं बनाने हैं तो आप इसको एक लॉग जैसा बनाकर और ब्रेड के जैसे भी बेक कर सकते हैं। अवन को 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया था। तो अब इन बंस को 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 25 मिनट्स के लिए मैं बेक कर रही हूँ। और ये देखिए हमारे बंस बन के तैयार हो गए हैं। जैसे ही ये अवन से हम निकालेंगे, हमें इसे ना थोड़ा सा मेल्टेड बटर से ब्रश कर देना है ताकि ये सॉफ्ट रहे और इसमें हल्की सी शाइन आ जाए। और फिर हम इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। फिर मैं इसको कट करके दिखाती हूँ और मैं आपको आगे दिखाऊंगी कि हम मैं इसे किस तरह से यूज़ करती हूँ। ये देखिए कितने सुपर सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही मज़ेदार हैं। लेकिन हाँ, ये चीज़ ज़रूर बोलूँगी कि जो मैदे या फिर वीट का हम जो बंस खाते हैं उससे टेस्ट जो है एकदम डिफरेंट है। लेकिन अगर आप कोई weightlossrecipe या फिर glutenfree bread की रेसिपी ढूंढ रहे हैं ना, तो ये आपके लिए एकदम परफेक्ट है। देख सकते हैं ना, एकदम सॉफ्ट बनी है। तो अब बर्गर तो आप इससे बना ही सकते हैं। तो मैंने ना ब्रेड को थोड़ा सा टोस्ट कर लिया था, मुझे उस तरह से पसंद है बर्गर बनाने के लिए। और फिर इस पर ना मैंने ये कर्ड बेस्ड डिप लगाया है, ये मैंने काले चने की इस पर पैटी लगा दी है और इसमें मैंने ढेर सारा सैलेड डाल दिया है। तो इस तरह से आप बर्गर तो बना ही सकते हैं, लेकिन ना मैं जनरली ना इसका बर्गर नहीं बनाती हूँ। मैं आपको बताती हूँ, मैं ना बर्गर के ये जो बंस है ना उसके चार स्लाइसेस कट कर लेती हूँ पतले पतले, और फिर उसमें लगाया है गार्लिक बटर और फिर उसको एकदम क्रिस्पी ना मैंने ग्रिल कर लिया है। तो इससे आज मैं बना रही हूँ Avocado Toast, जिसके लिए मैंने गुआकामोले बना लिया है। इसको बस हम थोड़ा थोड़ा सा लगा देंगे। और गुआकामोले की रेसिपी ना मैंने Veg Burrito Bowl के वीडियो में भी शेयर की है और बहुत सारे ना मैंने Veggie Overload Taost वगैरह भी बताए हैं, जिसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट टॉपिंग्स बताई, जैसे घर में हम Sun-dried Tomatoes कैसे बना सकते हैं, गार्लिक मशरूम या फिर चिली पेपर। तो कुछ आइडियाज़ के लिए आप इन वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं और वैसे आप अपने मन चाहे टॉपिंग्स भी इसको लगाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो ये बंस की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपने देखा है ना इसे बनाना कितना सिंपल है। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.